आज दोस्ता हम पालक के पकोड़े बना लेते हैं, वो भी काफी क्रिस्पी और स्वाधिष्ट है, मैं इसे तोड़कर दिखा देता हूँ, यह देखेगा कितना क्रिस्पी लग रहा है, देखने से ही लग रहा है कि इसके अंदर तेले बहुत कम आया है, और यह काफी भाई पालक का कोड़ी बनाने के लिए सबसे पहले तो हम पालक ही लेंगे, तो भाई लेली हमने पालक, अब क्या करना है, वैसे तो मैंने इसके पत्ते निकाल लिए, अब इन पत्तों को हम काट लेंगे, वो भी थोड़ा सा बड़ा-बड़ा, तो काट लेते हैं इसको, ल जोए यहां पर प्यास को लंबा-ळंबा काटश तरीक से यहां पर इसे हमें चौोप नहीं करना है इस तरीकर से नम्बा-लंबा काटना है नंभी-लंबी स्लाईच से पलाग्क की पकवड़ी है वह काफी शादश लगयेगे अब प्यास कटकर त्यार हो गया है तो इसे भी डोंगे में निकाल लेते हैं अब काट लेंगा हम हरी मिर्च इसको हम इस तरीके से काटेंगे बिल्कुल बारिग-बारिग नहीं काटेंगे मैंने यहाँ पर लगए 7-8 हरी मिर्च लीए जो कि काफी तीखी है लेकिन ये बड़ी बड़ी जो हरी मर्च थोड़ी सी डालेंगे इससे जो पकोड़ी है वो काफी स्वाधिश लगती है और जब ये हरी मर्च मुह में आती है तो बास्ताव में लगता है कि हमने पकोड़ी खाई है अब इसको भी हम डोंगे में निकाल लेते हैं और अब लेंगे हम लेसुन इसे भी हम बड़ा बड़ा काट लेते हैं सोरी इसे बहुत ही छोटा छोटा काटेंगे बिल्कुल बारी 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 चौप करेंगे अब लेसुन को भी हम इसी में निकाल लेंगे इसी के सार ले लेंगे एक इंच अधर का टुकडा इसे हम कद्धूकस कर लेंगे अब सारी सब्जियां कर चुकी हैं तो डालेंगे हम इसमें बेशन लगवग दो छोटी साइज की कटोडी बेशन लिया है या आप दो मीडियूं साइज की कब भी कह सकते हैं मैंने सजी कटोरी लिए और अब डालेंगे समां थोड़े से मसाले जिसमें थोड़े से यल्दी डाल दिये लगवब आदा टेबली स्पून जितनी होगी इसी के साथ नमक स्वादर नुसार या एक टेबली स्पून जितना लगवब एक चौताई चम्म जितनी हेंग भी डाल क्योंकि पानी अगर ज्यादा हो जाएगा तो जो हमारी पकोड़ी है वह ज्यादा तेल पिएगी और जो पकोड़ी का एक्तम से क्रिस्पी स्वाद है भो भी नहीं आएगा इसलिए से हम पहले मिला लेंगे तब बिल्कुल हलका सा पानी डालेंगे तो मैं यहां पर थोड़ा से पानी के चीटे से कम चला सकते हैं बस हमको जो इसका बैटर रहे वो काफी थिक रहना है मुझे लग रहा है कि थोड़ा सा पानी डालने पर भी इसका धूर गीbut तो क्या करेंगे अरे भाई सीधा सीधा इसमें हम थोड़ा सा बेशन मिला देंगे और अब इसको फिर से हम अच्छी तरीके से मिला लेंगे अब पकोडी के लिए तो बैटर तयार हो गया है देखेगा कितना थिक बैटर बना हुआ है देखने से लग रहा है काफी थिक है और तिल को अच्छी तरीके से गर्म हो जाने दिना है बस यही दो काम करने अब तिल गर्म हो गया है तो इसमें डाल देंगे हम पकोडी मैं इसमें साइज की पकोडी डाल रहा हूं आप चाहें तो पकोडी का साइज थोड़ा सा छोटा भी कर सकते हैं लेकिन जो पालक की प पालक की पकोड़ी को हम पलट लेते हैं देखेगा अब इसका साइज थोड़ा सा छोटा हो गया है इसलिए मैंने आप थोड़े से बड़े साइज की पकोड़ी डाली थी यहां पर पकोड़ी सेंकते समय सिर्फ एक बात का ध्यान रखना है कि जो गैस की फ्लैम उसे मीडियम अगर सिलो कर देंगे तो भी तील जादा पी जाएगी और अगर बहुत जादा हाई रखेंगे तो अच्छी तरीके से नहीं सिख पाएगी इसलिए इसे हमें अच्छी तरीके से मीडियम फ्लैम पर सेंकना है अब पकोड़ी हमारी सिख चुकी है तो इसे निकाल लेते हैं अगि बरतन में देखेगा देखने से कितनी अच्छी लग रही है, अब इसे बनाएंगे तब आपको पता चलेगा कितनी क्रिषप और कितनी स्वादिश्ट है और सबसे कास बात किसने बहुत कम तेल को पी आए, अब जो हमारी बची हुई पकोड़ी है उन्हें भी सेंग लेते हैं, अब पालक की पकोड़ी दिबन कर तयार हो गई है, तो अब आप इसे हरी मिर्ज की चट्नी या दही की चट्नी नारील चट्नी जिससे भी चाहें उससे सब्सक्राइब करें, जिसके भी साथ ही आपको काफी स्वाधिश लगें, मैं फिलाले से चाय के साथ खाने जा रहा हूं, क्योंकि बगल में बन रही एक गर्म अगरम अध्रिक वाली चाय, तो भाई उससे ज्यादा तो किसी भी चट्नी के साथ पकोड़ी अच्छी नहीं तो कब बना रहे हैं स्वाधिश स्वाधिश टो क्रिस्पी क्रिस्पी पालक के पकोड़े, जब बनाएं अपना फीड़े को मैं जरूर दें, और अगर रेस्पी पसंद आई हो तो लाइक करें, दोस्तों के साथ सेर करें, और हमारे चैनल पर पहली बार आयो तो सब्सक्रा